आधन यद्देट जी ये इंडिया गड़ बंदन नहीं है ये इंडिया गड़ बंदन नहीं है ये गमंडिया गड़ बंदन है ये इंडिया गड़ बंदन नहीं है गमंडिया गड़ बंदन है और इसकी बारात में हर कोई दुला मनना चाहता है सब को प्रधान मंद्री बनना है पीए मोधी के ये तेवर गुरु वार को संसद में दिखे अव इश्वास प्रताव पर चर्चा के दवरान पीए मोधी ने संसद में करीब दो घंटे बारा मिनत तक का भाशन दिया जिसमें उन्होंने विपक्ष पर जम कर हमला बोला पीए मोधी ने कॉंग्रेस के साथ विपक्षी गठ बंदन इंडिया को भी जम कर घेरा इसी दोरान उन्होंने विपक्ष के इंडिया गठ बंदन को घमंडिया गठ बंदन कहते हुए ये भी कटाक्ष किया कि सबको दुला बनना है और सबको पीएम बनना है पीएम मोदी के इस हमले का विपक्षी गटबंदन की धुरी माने जा रहे है बिहार के CM नितेश कुमार के साथ बिहार के डिप्टी CM तेजस्वी यादों ने कड़ा पलटवार किया है तेजस्वी यादों ने कहा है कि पीएम मोदी विपक्षी गटबंदन से डरे हुए हैं इसलिए इसे घमंडिया गटबंदन कह रहे हैं जिसकी वज़ा ये है कि विपक्षी एक जुटो रहे हैं साथ ही उन्हों ने ये भी कहा कि पीएम मोदी चौके और छक्के की बाते कर रहे थे ये उनका भ्रम है वक्त आने दीजिए पता चल जाएगा तेजस्वी यादों ने तलख अंडाज में पीएम मोदी पर पलटवार किया वहीं बिहार के सीएम नितेश कुमार ने भी पीएम मोदी पर जमकर हमला बोला आप पोजिशन ने कहा तो जब काम करना चाहिए न तो काम नहीं हो रहा है अजहां घट्टाय घट गई तो उसी के बारे में भी कोई बयान नहीं हाउस चलता है बहर घुमते रहते हैं तो यह सब पहले होता था जिए हम लोग थे जब तक MP थे और सरकार में भी सरदे अटल जी के सरकार में थे या उसके पहले भी सरकार में थे अब आप समझें उस सबय सब लोग रहते थे कि अब इनी लोग नहीं रहते हैं अपना कुछ-कुछ बोलते रहते हैं अब आप एक बात हम खाए कह देते हैं आप जो हाथ जोड़ करके खाह देते देखने की क्या जरूरत है अब तो हम देखना घटा दिये इसलिए कोई मतलब नहीं और यह अधिकार है विपक्ष का अधिकार है किसी बात को रखना उसको रख रहे हैं तेजस्वी यादवर नितेश कुमार के इस पलटवार का जवाब के आएगा ये तो वक्त तै करेगा लेकिन ये जानना जरूरी है कि गुरुवार को पिये मोदी इंडिया घटबंदन पर किस तरह से जो दार हमला बुले जिसके चलते पिये मोदी पर तीखा प्राहर किया गय जी ये इंडिया घटबंदन नहीं है और इसकी बानात में हर कोई दुला मनना चाहता है सब को प्रधान मंद्री बनना है दुला और पीएम कौन बनना चाहता है पीएम मोदी ने किसी का नाम तो नहीं लिया है लेकिन जिस तरह से सदन में वो विपक्ष पर हमलावर थे और जिस तरीके से नितिश कुमारो तेजस्वी आदो ने उन पर पलटवार किया है इससे साब जाइर होता है कि दोनों तरब से एक दूसरे को 2024 के लोगसबा चुनाओ को लेकर चैलेंज किया गया है जिसका रिजल्ट ही ये तैक करेगा कि दूला कौन बनेगा और PM कौन इसके लिए थोड़े वक्त का इंतजार करना होगा उसी वक्त का जिसका हवाला तेजस्वी आदो ने अपने बयान में दिया है इस खबरम बस इतना ही बाकी अपडेट्स के लिए जुड़े रहें One India Hindi के साथ